नमस्कार, निष्ठा प्रशिक्षण वर्ष 2020-21 में आप सबका स्वागत है। इस वीडियो में हम विद्यालय आधारित आकलन पर चर्चा करेंगे। सीखने के प्रतिफल। इस मॉड्यूल को समझने के बाद आप निम्नलिखित को करने में सक्षम होंगे। पहला, विद्यालय आधारित आकलन की पृष्ठभूमि को समझने में। दूसरा, विद्यालय आधारित आकलन को परिभाषित करने में। और तीसरा, विद्यालय आधारित आकलन की मुख्य विशेषताओं को समझने में। विद्यालय आधारित आकलन की पृष्ठभूमि। आज़ादी के समय भारत में शिक्षा व्यवस्था मुख्य रूप से परीक्षा आधारित थी। चाहे कक्षा एक हो, दो हो, बीए हो, बीएससी हो, केवल लिखित परीक्षाओं के आधार पर लोगों को वर्गीकृत किया जाता था। भारत में पहली बार राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ अड़सठ के तहत शिक्षा प्रणाली को लोगों की ज़रूरत और उनकी आकांक्षा को ध्यान में रखते हुए व्यापक आकलन की वकालत की गई, जिसके तहत परीक्षाओं में बच्चों का प्रदर्शन मापने हेतु पाठ्यचर्या के साथ-साथ पाठ्य सहगामी क्रियाकलापों को शामिल किया गया। पर कुछ समय बाद इसमें भी सुधार की ज़रूरत महसूस की जाने लगी और 18 साल बाद सन उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में एक और राष्ट्रीय शिक्षा नीति जारी हुई, जो असेसमेंट को शिक्षण अधिगम यानी कि टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को एक पार्ट मानती थी, एक ऐसा पार्ट जो बच्चों के विकास और उन्नति का प्रमाण प्रदान करता है। तो इस प्रकार टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में असेसमेंट को शामिल करने के लिए सीसीई की शुरुआत हुई और कहा गया कि शिक्षण की अवधि में पाठ्यचर्या और पाठ्यचर्या सहगामी दोनों पहलुओं में बच्चों के विकास और उन्नति का सतत और व्यापक मूल्यांकन किया जाए। वैसे तो भारत में सीसीई की अवधारणा का उपयोग शिक्षा के साहित्य में 30 वर्षों से अधिक समय से किया जा रहा है, लेकिन केवल साहित्य में हकीकत इसके विपरीत थी। असेसमेंट अब भी पेन और पेपर बेस्ड हुआ करता था। अब लोगों के मन में कई विकृतियां या कहें कुछ भ्रम उत्पन्न हो गए थे, जो योजना के साथ-साथ प्रणाली की विश्वसनीयता को नुकसान पहुंचा रहे थे। तो वो कौन-कौन सी विकृतियां या भ्रम थे जिनके कारण प्रणाली की विश्वसनीयता दांव पर लगी थी, अब हम उसको समझने की कोशिश करते हैं। पहला था शिक्षण और सीखने की प्रक्रिया पर परीक्षाओं का हावी होना। प्रत्येक पाठ का टेस्ट, साप्ताहिक टेस्ट, मासिक टेस्ट, अर्धवार्षिक परीक्षा। अब इन सब का टेस्ट और परीक्षाओं का लेखा जोखा रिकॉर्ड रखना भी एक शिक्षकों के लिए बड़ी चुनौती साबित हो रही थी, जिसके कारण अध्यापकों पर रिकॉर्ड रखने का भार बढ़ रहा था। भार बढ़ने से शिक्षकों में अरुचि तथा बच्चों में भी अत्यधिक परीक्षा देने के कारण लापरवाही बढ़ी, जिससे रटंत प्रणाली का फिर से जागरण हो गया। पूरा शिक्षण व्यवसाय और विद्यालय प्रणाली की विश्वसनीयता को जबरदस्त नुकसान हुआ। अंत में अभिभावक भी सीसीई के स्वरूप से संतुष्ट न थे। सीसीई में अविश्वास के मुख्य कारण क्या हैं, इस पर चर्चा करते हैं। पहला कारण है सतत शब्द को आवर्ती के रूप में गलत समझना। ये क्या है? सतत शब्द को आवर्ती के रूप में गलत समझा गया था। आकलन को शिक्षण और शिक्षा के साथ समेकित किया जाना चाहिए था, लेकिन इस पर क्लास टेस्ट, इकाई टेस्ट, वार्षिक परीक्षा, अर्धवार्षिक परीक्षा का बोलबाला रहा और परीक्षा का अत्यधिक प्रयोग शिक्षा की पूरी व्यवस्था पर हावी हो गया था। दूसरा आता है व्यापक शब्द को गलत पहलुओं के साथ जोड़ना। व्यापक शब्द का उल्लेख बच्चे के विकास और उन्नति के सभी पहलुओं के आकलन के रूप में किया जाना था, लेकिन शिक्षकों के पास उपयुक्त उपकरण न होने के कारण ऐसा नहीं हो सका और इसीलिए सीसीई कार्यान्वयन में व्यापक पहलुओं के आकलन की बात अपनी समग्रता में अधूरी ही रह गई। तीसरा आता है आकलन शब्द को माप शब्द का पर्याय मानना। आकलन शब्द को माप शब्द का पर्याय माना जाता था। भौतिक दुनिया में जिस तरीके की वैधता और विश्वसनीयता के साथ माप की जाती है, सीसीई में मूल्यांकन भी इसी तरीके की सटीकता और शुद्धता के साथ बच्चे के विकास और उन्नति को मापने के लिए किया गया था, जबकि व्यवहारगत पहलुओं में आकलन की तुलना में भौतिक दुनिया में आकलन की प्रवृत्ति अलग-अलग होती है। लास्ट है आकलन में उपकरणों और तकनीक के उपयोग। एक अन्य महत्वपूर्ण मुद्दा आकलन में कई उपकरणों और तकनीकों के उपयोग से संबंधित था। इन सभी गंभीर मुद्दों के बावजूद सीसीई योजना के इरादों पर किसी को संदेह नहीं था। इसीलिए सीसीई योजना के क्रियान्वयन पहलुओं को फिर से देखना जरूरी था। सीसीई के क्रियान्वयन में कमियों के कारण उत्पन्न विकृतियों और कमियों को दूर करने के लिए विद्यालय आधारित आकलन की कल्पना की गई।
विद्यालय आधारित आकलन वास्तव में सीसीई का नेक्स्ट जनरेशन कहा जा सकता है। अब विद्यालय आधारित आकलन क्या होता है? इससे पहले ये समझना जरूरी है कि आकलन क्या है। आकलन एक ऐसी निरंतर प्रक्रिया है जिसमें ऐसे प्रमाण इकट्ठा करके उनका विश्लेषण किया जाता है जिससे तर्कयुक्त निर्णय लिया जा सके और बच्चों में सीखने की प्रक्रिया बेहतर हो सके तथा यदि सीखने में कोई परेशानी हो तो उसे दूर करने में उसकी मदद कर सके। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि आकलन निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है जिससे हम बच्चों में सीखने की प्रक्रिया को लगातार जांच सकते हैं और अपने शिक्षण की सफलता का मूल्यांकन करते हैं। आकलन कई स्तर पर होता है, जैसे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर P I S A, T I M M S, P I R L S, राष्ट्रीय स्तर पर नास और बोर्ड की परीक्षाएँ होती हैं, राज्य स्तर पर स्लैश सेट वन, सेट टू इत्यादि। विद्यालय स्तर पर भी होता है आकलन, कक्षा स्तर पर आकलन होता है। तो इन सभी स्तर पर होने वाले आकलनों के विभिन्न उद्देश्य होते हैं, विभिन्न प्रकार होते हैं और विभिन्न उपयोग होते हैं। लेकिन आज हम न कक्षा स्तर पर होने वाले आकलन, न राज्य, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर होने वाले आकलन पर चर्चा करेंगे, बल्कि आज हम विद्यालय स्तर पर होने वाले आकलन पर चर्चा करेंगे। विद्यालय आधारित आकलन क्या होता है? विद्यालय आधारित आकलन को समझने के लिए तीन बातों को समझना जरूरी होगा। पहला, विद्यालय आधारित आकलन लर्निंग आउटकम बेस्ड होता है। दूसरा, School Based Assessment में अध्यापक और बच्चे दोनों शामिल होते हैं। दोनों मिलकर निर्णय लेते हैं कि किन किन लर्निंग आउटकम को एसेस करना है, कब करना है, सक्सेस क्राइटेरिया क्या होंगे। ये सभी बातें शिक्षक और बच्चे को पहले से स्पष्ट होती हैं। एक पेपर बनाकर एसेस करना और ये कहना कि बच्चे ने फला लर्निंग आउटकम अचीव कर लिया है, कहना उचित ना होगा। तीसरा और महत्वपूर्ण बिंदु, विद्यालय आधारित आकलन स्कूल के शिक्षकों के द्वारा किया जाता है। इसमें शिक्षकों को अपने विद्यालय के बच्चों को एसेस करने की जिम्मेदारी दी जाती है। एक शिक्षक अपने बच्चे को अच्छी तरीके से एसेस कर सकता है अपेक्षाकृत बाहर से आई हुई एजेंसियों से।
विद्यालय आधारित आकलन को एक अलग उदाहरण से समझ सकते हैं। असर के प्रोफेसर जियो मास्टर्स के अनुसार स्कूल आकलन का उद्देश्य यह पता लगाना है कि छात्र अपने सीखने के मार्ग पर कहाँ हैं, ताकि शिक्षक उन छात्रों को बेहतर तरीके से मार्गदर्शन कर सके। चित्र में दिखाया गया है कक्षा एक, दो, तीन, चार और पाँच के अलग-अलग लर्निंग आउटकम लिखे हुए हैं। यदि कक्षा तीन के लर्निंग आउटकम को अचीव कर रहा है तो हम कह सकते हैं कि उसे कक्षा एक व दो के लर्निंग आउटकम आते हैं। अब उसको चार और कक्षा पाँच के लर्निंग आउटकम अचीव करने हैं। अब समझते हैं कि विद्यालय आधारित आकलन की मुख्य विशेषताएँ क्या है। तो विद्यालय आधारित आकलन की मुख्य विशेषता है कि इसमें शिक्षण अधिगम यानी टीचिंग लर्निंग प्रोसेस और असेसमेंट दोनों एक साथ चलते हैं। दूसरा, शिक्षकों पर लेखन, रिकॉर्डिंग या रिपोर्टिंग का कोई अतिरिक्त भार नहीं होता है। ये बाल केंद्रित है, चाइल्ड सेंटर्ड है और गतिविधि आधारित है। विषय वस्तु को याद करने की बजाय योग्यता विकास पर इस पर ध्यान दिया जाता है। चूँकि विद्यालय आधारित आकलन में शिक्षक और बच्चों की सक्रिय भागीदारी रहती है, उन्हें असेसमेंट की प्रोसेस के बारे में पहले से पता होता है, इसीलिए वो भय और तनाव से मुक्त होकर असेसमेंट की क्रिया में सक्रिय सहभागिता करते हैं। लोगों को शिक्षकों और शिक्षा व्यवस्था पर विश्वास बढ़ता है और विद्यालय आधारित आकलन की सबसे मुख्य विशेषता ये भी है कि इससे बच्चों में आत्मविश्वास बढ़ता है। विद्यालय आधारित आकलन को एक गतिविधि के माध्यम से और समझते हैं। गणित का लर्निंग आउटकम एक लेते हैं कि बच्चे घन, घनाभ, गोला, बेलन, शंकु आदि की आकृतियों को पहचान लेते हैं। इसमें हमने क्या किया कि कुछ आकृतियाँ ली और कुछ आकृतियों को हमने एक बॉक्स में डाल दिया और बॉक्स में डालने के बाद एक बच्चे को बुलाया। वो बच्चा आता है और बॉक्स में हाथ डालता है और बिना देखे उसको टच करके ये बताता है ये वस्तु बेलन है, शंकु है या घनाभ है, घन है या गोला है। तो इस प्रकार बच्चे अपने पूर्व ज्ञान को अपने नवीन ज्ञान से जोड़ते हैं कि जो वस्तुएँ उन्होंने पहले देखी या महसूस की थीं, ये वस्तु उनसे किस प्रकार से भिन्न या समान है।
ये गतिविधि आधारित आकलन का उदाहरण विद्यालय स्तर पर होने वाले आकलन का एक उदाहरण है। तो हम इस प्रकार की गतिविधि डिज़ाइन करके विद्यालय आधारित आकलन को सफल बना सकते हैं। धन्यवाद।